Friends, welcome to my channel safety in pocket. आज हम एक न्यू चैप्टर स्टडी करेंगे जिसका नाम है कि plant siting and safe design. तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें plant sitting क्या होता है पता होना चाहिए। plant sitting का मतलब एक new plant construct and setup करके शुरू करना और कोई एग्जिस्टिंग फैक्ट्री में कुछ मॉडिफिकेशन और एक्सटेंशन करना। लेकिन ये चीज़ हम खुद ही अपने मुताबिक नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ऐसे ही कुछ भी कर देने से कुछ चीज़ ठीक से विथ प्रॉपर प्लानिंग नहीं होता है, जो कि inside the plant as well as outside people और एनवायरनमेंट के लिए अनसेफ हो सकता है। इसीलिए plant siting with proper planning and safety measures के साथ बनाना चाहिए, जिसके लिए कुछ एक्ट एंड रूल्स बनाया गया है, उसे फॉलो करके हमें प्लांट सेटिंग्स करना चाहिए, क्योंकि ये मैंडेटरी होता है। अगर हम ये स्किप करते हैं तो हमारा, हमारे खिलाफ गवर्नमेंट स्ट्रॉन्ग एक्शंस ले सकता है। तो अभी देखेंगे सेफ डिज़ाइन क्या होता है। सेफ डिज़ाइन मतलब प्लांट में जो manufacturing process, transportation, loading, unloading, processing और जो भी एक्टिविटी होता है, सभी के, सभी के वजह से लोकल पीपल और प्लांट वर्कर्स, एनिमल्स और एनिमल्स एंड एनवायरनमेंट के ऊपर एडवर्स इफेक्ट आ सकता है। तो इसे कम करना और ना करने के लिए हमें प्लांट के सेटिंग और कंस्ट्रक्शन के टाइम पे कंस्ट्रक्शन शुरू करते वक्त कुछ सेफ्टी डिज़ाइंस मेंटेन करना चाहिए। तो अभी देखेंगे कि plant siting, safe design, layout, construction के लिए क्या-क्या statutory रिक्वायरमेंट्स होता है। फैक्ट्री सिटिंग के लिए plan, plans section 6 of Factory Act 1948 को फॉलो करके कंप्लीट होना चाहिए और गुजरात फैक्ट्रीज रूल 1963 के अकॉर्डिंग प्लान्स, प्लान प्रिपेयर के प्लान प्रिपेयर डिजाइन और इनिशियल स्टेज में ही रूल 3 एंड 3 बी को फॉलो करना चाहिए। तो section 6 of Factories Act 1948 states that state government को फॉलोइंग के लिए रूल्स बनाना चाहिए, जैसे कि पहले प्लान्स ऑफ द फैक्ट्री जिसमें class and description about the factory होना चाहिए और इसे chief chief inspector of factory और स्टेट गवर्नमेंट के पास एप्लीकेशन सबमिट करना चाहिए। Submission of application registered post में ही होना चाहिए और थ्रू पोस्ट, पोस्ट हमें से, सेंड करना चाहिए। और अगर डेट ऑफ एप्लीकेशन से लेके 3 मंथ्स के अंदर एप्लीकेंट को कोई भी ऑर्डर कम्युनिकेट नहीं होता है तो हमें एप्लीकेशन ग्रांटेड हो गया समझना चाहिए। उसके बाद हमें प्लान्स एंड स्पेसिफिकेशन सबमिट करना चाहिए। नेक्स्ट नेचर एंड स्पेसिफिकेशन को बेस करके उसे कौन सर्टिफाई करेगा कंसिडर करना चाहिए। नेक्स्ट प्रोसेस में फैक्ट्री के लिए registration and licensing process complete करना चाहिए। उसके लिए जो फीस होता है उसे पे करना चाहिए और लाइसेंस रिसीव करना चाहिए और सब सही टाइम पे लाइसेंस को रिन्यूअल भी करना चाहिए।
<clears throat> Section 7 of Factories Act एक नोटिस स्पेसिफाई करता है जिसमें ऑक्यूपायर के बारे में, फैक्ट्री के बारे में, nature of manufacturing process and सभी डिटेल्स अगर सबमिट नहीं हुआ है तो कोई भी लाइसेंस ग्रांट नहीं होगा। सो फ्रेंड्स, ये था plant setting and shape design के बारे में और इसका statutory रिक्वायरमेंट्स के बारे में कुछ important informations. Please watch, like and share the video and subscribe my channel Safety in Pocket. Thank you.